इस वीडियो में हम बात करेंगे DC vs LKN Dream11 prediction के बारे में, यानी दिल्ली कैपिटल्स और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच में जो मैच 45 ऑफ आईपीएल 2022 खेला जाएगा उस मैच के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले दोस्तों आपको बताना चाहूंगा, जो लोग हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हैं, हमारा वेरीफाइड टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें दो लाख सैंतालीस हजार लोग जुड़ चुके हैं। वीडियो की डिस्क्रिप्शन या फिर टॉप के कमेंट से आप जुड़ सकते हैं। साथ ही में दोस्तों आपको ये भी बताना चाहूंगा, हमारा एकदम फ्री चैनल है, कभी कोई आपसे पैसे मांगे तो बिल्कुल ना दें। और यूट्यूब पे भी हमें सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके रखें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों ये मैच खेला जाएगा वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में, जो एक टिपिकल बल्लेबाजी सरफेस अभी आपको वानखेड़े का नहीं देखने को मिल रहा। स्टार्टिंग में स्विंग बहुत बढ़िया हो रही है, जिस वजह से फास्ट बॉलर्स गेम में आ रहे हैं। न्यूट्रल सरफेस है, इवन अब देखो इतने मैचेस हो गए हैं कि स्पिन को भी आप बाहर नहीं रख सकते हो, तो कहीं ना कहीं न्यूट्रल सरफेस है। अब कौन सी विकेट यूज होती है, अब एक पिच नहीं होती है हर मैदान पे, अब मल्टीपल पिचेज होती हैं, तो उस हिसाब से मैं आपको फाइनल जो रिपोर्ट है कहाँ पे दे दूंगा, टेलीग्राम पे दे दूंगा, इसलिए टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन से ज्वाइन कर लें। अगर आप यहाँ देखेंगे मैचेस जो हुए हैं मैंने सभी लिखे हुए हैं, कितनी विकेटें किसमें गई हैं। आप यहाँ देखेंगे स्टार्ट थोड़ा स्लो हुआ, रन्स यहाँ भी नहीं बने, लेकिन पिछले कुछ मैचेस में रन्स बेहतर हुए हैं। आप देखोगे अगर यहाँ पे रन्स थोड़े से बेहतर हुए, लेकिन लास्ट मैच में again average scoring Kolkata Delhi का मैच था, पंद्रह विकेटें यहाँ पे गई थी, आठ फास्ट को, छह स्पिन को, एक रन आउट। अब फिर से दिल्ली का मैच है, क्या स्पिनर्स उनके फिर से काम आएंगे? आपको याद होगा कुलदीप ने इस मैच में काफी बढ़िया बॉलिंग करी थी। एक सौ उनतीस में से तिरासी विकेटें यहाँ फास्ट को गई हैं, पैंतीस स्पिन को, लेकिन लास्ट मैच में स्पिन ने भी विकेट्स निकाले थे। वानखेड़े एक ऐसा ग्राउंड है जहाँ पे हर आईपीएल का प्लेयर काफी खेला हुआ है। केएल राहुल दस मैच में पाँच सौ दो रन करे हैं, दो शतक तीन अर्धशतक इस ग्राउंड पे पहले ही हैं उनके पास। क्रुनल ने यहाँ काफी अच्छा खेला है, तीन सौ सत्तासी रन। क्विंटन डिकॉक ने यहाँ three fifty, David Warner तीन सौ चार, Rishabh Pant two eighty six, Evin Lewis two forty one, Manish Pandey दो सौ पांच, दीपक हुडा one ninety nine, Prithvi Shaw one sixty six, छह मैच में केवल, ठीक है। ललित यादव पांच मैच नाइन्टी टू, स्टोइनिस सात मैच अस्सी, Ayush Badoni three match seventy three, Mitchell Marsh three match sixty five, Axar नौ match sixty eight, Rovman Powell three match sixty nine और सरफराज तीन मैच में चौंतीस रन। बॉलिंग वाइज भी क्रुनल यहाँ बहुत खेले हैं, चौबीस मैच में तेईस विकेट, मुस्तफिजुर की चौदह में चौदह, शार्दुल तेरह में दस, सकारिया छह में आठ, आवेश छः पाँच में आठ। अगर देखोगे अक्षर के पास नौ में सात है, एंड्रयू टाई के पास दो में छः है, कुलदीप पाँच में छः, लेकिन आपको पता है लास्ट मैच में इन्होंने क्या किया, कुलदीप ने लास्ट मैच में इसी ग्राउंड पे चार विकेट निकाले थे। लुंगी एंगिडी तीन में पाँच, खलील तीन में पाँच, मिचेल मार्श तीन में तीन, होल्डर दो में तीन, हुडा नौ में दो, कृष्णप्पा गौतम तीन में दो, स्टोइनिस सात में एक, यहाँ पे ऋषभ, यहाँ पे रवि बिश्नोई तीन में एक, आयुष बदोनी तीन में एक और मोहसिन खान एक में एक विकेट। दोनों टीम इसी साल एक मैच खेली है। लखनऊ की टीम की डेब्यू हुआ है इस सीजन, एक में से एक मैच लखनऊ जीती है। क्विंटन डिकॉक उस मैच में हीरो थे अस्सी रन के साथ, पृथ्वी शॉ ने इकसठ किया था, ऋषभ उनतालीस और सरफराज खान छत्तीस, दोनों not out गए थे। विकेट्स में रवि बिश्नोई ने दो विकेट निकाले थे, बहुत इंपॉर्टेंट डेविड वार्नर और रॉबमन पॉवल का विकेट था। कुलदीप ने दो विकेट, इनकी भी बहुत इंपॉर्टेंट थी क्योंकि केएल राहुल और क्विंटन डिकॉक का विकेट था। शार्दुल ठाकुर एक विकेट, इन्होंने दीपक हुडा को आउट किया था। ललित यादव एक विकेट, कृष्णप्पा गौतम एक विकेट, इन्होंने पृथ्वी शॉ को आउट किया था। दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं यहाँ पे लास्ट हेड टू हेड के मैच, तो उसमें विकेट्स छः यहाँ पे रहती थी और लखनऊ ने सारा टारगेट चेस कर लिया था। डीकॉक के 80, शॉ 61, सरफराज 36 ने बाद पंत 39 not out, Kuldeep दो विकेट, रवि बिश्नोई दो विकेट। ये ऑलरेडी आपको कहानी मैंने बता दी है। अगर हम दिल्ली के player roles plus recent form देखें तो इनके लिए अच्छी बात यह है कि इनके एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर मिचेल मार्श ने कर ली है कोविड से जीत और कर ली है वापसी। पाँच अट्ठाईस फिफ्टी नाइन प्लस एक विकेट, छः प्लस दो विकेट इनकी रिसेंट फॉर्म है। नंबर तीन पे खेलते आपको दिख जाएंगे। बाकी के प्लेयर्स का भी आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हो और इवन की उनका प्लेयर रोल्स देख सकते हो। मैं आपको आगे दिल्ली की तरफ लेके चलता हूँ, जो टीम है आठ में से चार मैच जीती है, चार हारी है, खराब भी नहीं है, बहुत बढ़िया भी नहीं रही, लेकिन इनकी स्ट्रेंथ जो है अब आ गई है क्योंकि इनका अब आप टॉप फोर देखो बहुत बढ़िया हो गया है। आपके पास यहाँ दो राइट हैंडर्स बहुत बढ़िया हैं, आपके पास दो लेफ्ट हैंडर बहुत बढ़िया हैं, फिनिशिंग में आपके पास रोवमैन पॉवेल है, ललित यादव, अक्षर, शार्दुल ठाकुर आपके लिए यहाँ पे बैकअप्स हैं, तो टीम में हर कुछ अब आ गया है। मुझे जो सबसे अच्छी इनकी बात लगती है इनका ओपनिंग प्लेयर पृथ्वी शॉ और डेविड वार्नर का। मिचेल मार्श भी बढ़िया है, ऋषभ पंत तो आपको पता ही है कितने बढ़िया हैं, साथ में रोवमैन पॉवेल फिनिशिंग कर सकते हैं। अगर मैं आपको लेके चलूँ स्कोरिंग पे तो आप देखोगे पृथ्वी शॉ ने यहाँ दस को छोड़ दो, यहाँ जीरो को छोड़ दो, यहाँ सोलह को छोड़ दो, पांच मैच में अच्छी परफॉर्मेंस दिया आठ में से। अब वार्नर छः मैच खेले हैं, इस चार को छोड़ दो, ये चार किसके सामने था दोस्तों, ये लखनऊ के सामने ही था, ध्यान रखिएगा। और ये अट्ठाईस को छोड़ दो तो बाकी मैच में अच्छा परफॉर्म किया है। मार्श ने दो मैच खेले हैं, एक में चौदह एक में तेरह, रेगुलर नहीं खेले तो वो परफॉर्मेंस भी नहीं दिखी। बाकी पंत का यहाँ एक छोड़ दो और यहाँ पे छोड़ दो तो बाकी के परफॉर्मेंसेस अच्छे हैं। ठीक है, ये कुछ रही है पंत की कहानी। कैपिटल्स की दोस्तों अगर आप बॉलिंग देखेंगे, कुलदीप ने यहाँ पे सत्रह विकेट निकाले हैं उनतीस लगभग ओवर करके। पिछले मैच में आया वो सरप्राइज कि इनको क्यों नहीं मिला भाई, ललित यादव को ओवर दे दिया, कुलदीप यादव को नहीं दिया, भाई कर क्या रहे हो ऋषभ पंत भैया। खलील अहमद ने ग्यारह विकेट निकाले हैं, मुस्तफिजूर ने लास्ट मैच में आठ विकेट निकाल के जो तीन विकेट थे ना इनके बहुत काम आए थे मेरे। शार्दुल ठाकुर चार विकेट, ललित यादव चार विकेट, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे बॉलर्स विकेट निकाल रहे हैं। अक्षर पास भी चार विकेट है, ललित पास है, शार्दुल पास है, लेकिन जो मेन बॉलर है इनके वो कुलदीप ही आ रहे हैं जो रेगुलर विकेट निकाल रहे हैं। खलील लास्ट मैच नहीं खेले थे, चेतन सकारिया खेले थे, एक विकेट भी लिया था। दिल्ली कैपिटल्स के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो आप देख सकते हो, किसी भी प्लेयर का रिकॉर्ड इस चीज़ में मिस नहीं हुआ है। मेरे को नहीं लगता कोई चेंजेस होंगे, लेकिन फिर भी एक बारी फुल रिकॉर्ड आप देखना चाहो देख सकते हो। अभी दोस्तों आप इनके बोल्ड एलबीडब्ल्यू परसेंटेज देख लो। अनरिक नोटिया अगर खेलते हैं तो उनकी सौ में से अड़तीस विकेटें बोल्ड एलबीडब्ल्यू होती हैं। जितना ज़्यादा ये परसेंटेज उतना एक बॉलर के पॉइंट करने के ज़्यादा चांसेस। अगर हम लखनऊ की बात करें, लखनऊ की हर प्लेयर की यहाँ पे मैंने बात करी है, इसमें हर प्लेयर का मैंने रोल बताया हुआ है, ज़्यादा बड़ा स्क्वाड नहीं है और रिसेंट फॉर्म भी। सबसे मज़ेदार बात यह है कि आप यहाँ पे जो चीज़ देखना चाहोगे, मैं आपको ना गौर एक्चुअली करवा देता हूँ। मैं आपको गौर करवाना चाहूँगा कृष्णप्पा गौतम पे। कृष्णप्पा गौतम लास्ट मैच खेले थे इस टीम के आगे और उन्होंने विकेटें भी निकाली थी, तो कहीं ना कहीं कृष्णप्पा गौतम फिर से खेल सकते हैं लेफ्ट हैंडर्स को देखते हुए, क्योंकि ऋषभ पंत भी हैं ऋषभ पंत के साथ साथ दोस्तों आपको इवन डेविड वार्नर टॉप पे दिख रहे हैं लेफ्ट हैंडर, उसके बाद अक्षर पटेल। तो कहीं ना कहीं कृष्णप्पा गौतम खेल भी सकते हैं और डिफरेंशियल प्लेयर बन सकते हैं इस मैच के लिए। दोस्तों जब हम आपको लेफ्ट हैंडर्स का बताते हैं, राइट आर्म ऑफ स्पिनर का बताते हैं, तो ये आपको बताया जाता है कि ये बॉलिंग कर सकते हैं, ये नहीं बताया जाता कि ये आउट करेंगे। ये चीज़ हमेशा याद रखना, कोई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे मैंने आपको लास्ट मैच में, मैं आपको हर बार बताता हूँ, ललित का ओवर प्रिडिक्शन करना बहुत टफ काम है, लेकिन मैंने आपको हर बार सही बताया है कि वो कितने ओवर डालेंगे। लास्ट मैच में मैंने आपको बताया था तो काफ़ी लोग कमेंट करने लगे थे ललित को विकेट तो मिला नहीं, तो वो ये बताया गया था आपको कि ललित ओवर डालेंगे और उन्होंने तीन ओवर डाले थे। अब लखनऊ की बात करी जाए, नौ में से छः यहाँ पे विन आए हैं, तीन लॉस, टीम बढ़िया है। राहुल के अंडर और डिकॉक की आप कह सकते हो ओपनिंग पार्टनरशिप जो उनकी राहुल साथ है बहुत बढ़िया कर रहे हैं। हुडा, स्टोइनिस, क्रुनल पांड्या तीनों बहुत बढ़िया दोस्तों। यहाँ पे कोई भी ऊपर भेजा जा सकता है डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन। मान लो दोनों ओपनर बारह ओवर खेल गए, स्टोइनिस नंबर तीन पे आ जाएंगे। मान लो कि राहुल आउट हो गए तो हुडा आ जाएंगे, मान लो कि डिकॉक आउट हो जाएं तो सीधा सीधा क्रुनल पांड्या भी आ सकते हैं, लेफ्ट हैंडर ऊपर भेजा जा सकता है। तो ये है टीम की स्ट्रेंथ। इसमें राहुल ज़्यादातर अच्छा कर रहे हैं। अगर आप देखो तीन मैचेस में राहुल फेल हुए हैं, जीरो, जीरो और छः। अगर आप नोट करो जब उन्होंने जीरो किया उसके अगले मैच में फोर्टी, उसके बाद एक सौ तीन और अब छः के बाद देखते हैं क्या करते हैं। डिकॉक ने भी ठीक खेला, छियालीस किए लास्ट मैच में, हुडा ने भी ठीक किए चौंतीस, बाकी की जो टीम थी स्ट्रगल आई थी, लेकिन बॉलिंग ने टीम को मैच जिता दिया। बॉलिंग में सबसे शानदार यहाँ पे रहे थे दुष्यंत चमीरा, जिनके बहुत महत्वपूर्ण टॉप ऑर्डर के दो विकेटें थे। Second, fifth, sixteen, nineteen over उन्होंने किया था। होल्डर भैया को, होल्डर बाबा को मुझे कहना चाहिए, होल्डर बाबा की जय, लेकिन अब राहुल अगर उनको ओवर ही नहीं देंगे तो वो विजय कैसे करवाएंगे हमें। बहुत बड़ा सरप्राइज था होल्डर को ओवर ना मिलना, बट ठीक है जो उनकी चॉइस हो, शायद कुछ इंजरी कंसर्न हो, हमें ना पता हो। बाकी आवेश खान ग्यारह विकेटें, ठीक है, और लास्ट मैच में तीन ओवर डाले थे, मोहसिन ने चार ओवर डाले थे, तीन विकेट लेके गए थे लास्ट मैच में। और इवन क्रुनल पांड्या ने दो विकेट निकाली थी इंपॉर्टेंट लास्ट मैच में, बिश्नोई को एक ही विकेट मिली थी बट क्रूशल विकेट थी। और ये चीज़ देख के चलना, लखनऊ के कुछ प्लेयर्स जो हैं उसमें आपको रवि बिश्नोई एक विकेट टेकर दिखेंगे, स्पेशली दिल्ली के आगे उन्होंने वार्नर को भी तंग कर रखा है। लखनऊ सुपर जायंट्स के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो आप देख रहे हो, हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड यहाँ पे लिखा गया है, किसी भी प्लेयर का मिस नहीं किया गया। सिमिलरली आप उनके लास्ट ईयर के परफॉर्मेंसेस देख लो जो मैंने इकट्ठे कर दिए हैं, जो भी प्लेयर खेले थे किसी और टीम में अब लखनऊ में है, मैंने यहाँ पे नाम रख दिए हैं। अगर आप प्लेयर मैचअप्स पे नजर डालो दोस्तों तो लोकेश राहुल पिछले मैच में कुलदीप यादव ने इनको आउट किया था और इस मैच में भी कर सकते हैं, ठीक है। अक्षर ने दो बार आउट कर रखा है इनको, शार्दुल ने एक बार, तो इनको स्पिनर से बचना है, ठीक है, इनको स्पिनर से बचना है, इन पर्टिकुलर दिल्ली कैपिटल्स के स्पिनर से इनको थोड़ा खतरा है। क्विंटन डिकॉक के आगे तो आपको ललित यादव यूज होते दिखेंगे, लेकिन मैं फिर भी आपको बता दूं कि शार्दुल की एक विकेट है इनके आगे, कुलदीप की दो विकेट है, इंक्लूडिंग लास्ट मैच मुझे आज भी याद है क्योंकि उस मैच में इनकी एज लगी थी और I think short third man पे कैच हो गए थे, ठीक है। दीपक हुड्डा शार्दुल के आगे एक विकेट है लास्ट मैच में ही। क्रुनल पांड्या इनका देखोगे तो शार्दुल के आगे दो विकेट है, मुस्तफिजुर के आगे विकेट है।
ललित के आगे भी एक विकेट है। ये कौन से प्लेयर हैं? लेफ्ट हैंड प्लेयर हैं और ये कौन से बॉलर है? राइट आर्म ऑफ स्पिनर आपके सामने है, ठीक है। होल्डर भाई शार्दुल के आगे, मुस्तफिजुर के आगे, कुलदीप के आगे और दो बार अक्षर के आगे आउट हुए हैं। स्टोइनिस भैया शार्दुल पे दो बार आउट हुए हैं, मुस्तफिजुर पे एक बार और अक्षर पे एक बार। जबकि अगर आप करंट मैचअप्स देखो तो भाई डेविड वार्नर तंग रहे हैं रवि बिश्नोई से। तो भाई क्या डेविड वार्नर पहले ही छह ओवर में तीस रन करके मजेदार पॉइंट दे पाएंगे या नहीं, ये देखने वाली बात है। अगर सर्वाइव कर गए वो रवि बिश्नोई को बड़ी इनिंग्स आ सकती है। होल्डर ने भी इनको एक बार आउट जरूर किया है। पृथ्वी शॉ, चमीरा और क्रुनल के आगे एक एक बार आउट हुए। ऋषभ पंत देखोगे थोड़ा सा कह सकते हो चमीरा और बिश्नोई के आगे एक एक विकेट है और क्रुनल के आगे तीन बार, ठीक है। तो ऋषभ पंत क्रुनल के आगे थोड़ा सा सरप्राइजिंगली स्ट्रगल किए हैं। रोवमन पॉवेल भी बिश्नोई पे दो बार आउट हुए हैं इंक्लूडिंग लास्ट मैच। क्रुनल पे एक बार, होल्डर पे यहाँ पे कह सकते हो एक बार। मिचेल मार्श नॉर्मल है, अक्षर पटेल का भी नॉर्मल है। ये आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में मिलेंगे Lokesh Rahul, Quinton de Kock, Rishabh Pant. All three आपको पता है इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है। All three are good scorers and wicket keeping करते आपको डिकॉक और पंत मिलेंगे, जबकि ओपनिंग करते लोकेश राहुल। मैं सजेस्ट करूंगा कि एटलीस्ट दो तो आप लेके चलो। मैंने राहुल और डिकॉक को लिया है। इनफैक्ट मैंने तीसरे ऋषभ पंत भी लिए हैं। जब लास्ट टाइम इन दोनों टीम्स का मैच हुआ था उस मैच में मैंने ऋषभ पंत को नहीं लिया था। आप सोच रहे होंगे ऋषभ पंत ने तो अच्छी स्कोरिंग करी थी, मैं हार गया हूँ, लेकिन सरफराज खान की scoring, Shaw, de Kock, Rahul, even यहाँ शार्दुल ठाकुर और बिश्नोई, बिश्नोई मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहे थे, दो विकेट उन्होंने निकाली थी और तैंतीस पॉइंट वाली भी विकेट थी। तो ये टीम थी, बढ़िया रही थी और जीता भी था मैं। एक बार आप नज़र डाल सकते हो, ये लास्ट मैच की ग्रैंड लीग विनिंग टीम थी जिसमें डिकॉक और शॉ कॉम्बिनेशन रिवर्स कैप्टन चला था। तीनों विकेट कीपर्स ऐसे थे जो ग्रैंड लीग विनिंग टीम की प्लेयर्स जो थे उनके पास रहे थे, तो हम भी इन तीनों को ट्राई कर सकते हैं, ये दिखाना आपको चाहता था मैं। सो, मैं अभी तीनों विकेट कीपर लेके चला हूँ। बल्लेबाजी की तरफ मैं आ जाता हूँ दोस्तों। देखो बल्लेबाजी में ना दो प्लेयर तो आपको लेने ही लेने हैं, पृथ्वी शॉ और डेविड वार्नर। अब आप कहोगे डेविड वार्नर का तो बहुत बड़ा स्ट्रगल है रवि बिश्नोई के आगे, लेकिन रवि बिश्नोई आपको पाँच छः ओवर से पहले तो नहीं देखने को मिलेंगे, ठीक है। मैक्सिमम वो सिक्स ओवर डाल लेंगे जल्दी से जल्दी। अब ये बाकी कैप्टन के ऊपर है, राहुल के ऊपर, लेकिन वार्नर की स्ट्रेंथ है यहाँ पे आजकल जो उनकी फॉर्म चल रही है, रिसेंट फॉर्म बढ़िया रहा है, प्लस कैचिंग पोजीशंस। तो मैंने वार्नर को भी लिया है, पृथ्वी शॉ को भी लिया है, जिन्होंने लास्ट टाइम सिक्सटी मारे थे इसी टीम के आगे। Deepak Hooda normally one of my favourite players, gun fielder यानी कि लॉन्ग ऑन पे फील्डिंग करते हैं। बाकी इनके अलावा यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा मिचेल मार्श, ये दोनों वन डाउन के प्लेयर हैं। मार्कस स्टोइनिस नाम बड़ा है, रिटेन्ड प्लेयर हैं, लेकिन अभी तक परफॉर्मेंस नहीं आया। तो मिचेल मार्श और दीपक हुडा में मैं आपको सजेस्ट करूंगा, आपको अगर सेफ जाना है तो दीपक हुडा है, अगर आपको रिस्की जाना है तो मिचेल मार्श है। ये आपके ऊपर है कि आप क्या डिसाइड करते हो। मैंने फॉर द टाइमिंग डिसाइड किया कि मैं दीपक हुडा और मिचेल मार्श में से दीपक हुडा को सिलेक्ट करूंगा। मिचेल मार्श एक खराब चॉइस नहीं है। पहले अगर दिल्ली की बल्लेबाजी आती है तो जरूर सजेस्ट करूंगा कि मिचेल मार्श को भी ले सकते हो। आयुष बदोनी थोड़ा नीचे आते हैं इसलिए नहीं ले रहा। Manish Pandey, Evin Lewis, Sarfaraz Khan, Manan Vohra, Ripal Patel, Kyle Mayers, Karan Sharma, Ashwin Hebbar, Mandeep Singh, Yash Dhull नहीं खेल रहे, ठीक है। ऑलराउंडर्स में दोस्तों यार एक्चुअली यहाँ पे ना प्लेयर तगड़े हैं। आप देखो क्रुणाल हैं, अक्षर हैं, होल्डर है, आप तीनों को लेना चाहोगे ना, लेकिन तीन में से ले दो ही सकते हो। इवन ललित यादव हैं, कृष्णप्पा गौतम भी ये मैच खेल सकते हैं दोस्तों, क्योंकि मैंने आपको बताया ना ऑफ स्पिनर का यहाँ रोल रह सकता है। लास्ट टाइम भी आउट किया था इन्होंने।
लेकिन दोस्तों मैं पांड्या, अक्षर, होल्डर में से किसी दो को लेना चाहता हूँ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉल है। अगर हम फिर से ड्रॉप करें ऋषभ को तो हम तीनों को पिक कर पाएंगे, लेकिन फॉर द टाइमिंग मैंने क्या किया, मैंने होल्डर और क्रुनल पांड्या को पिक किया। आई डोंट थिंक कि मैं अक्षर के बिना ज़्यादा खेला हूँ, लेकिन इस मैच में मुझे थोड़ा सा खेलना पड़ेगा। क्रुनल पांड्या और होल्डर को मैंने सिलेक्ट किया है अपनी टीम में। अगर आप रेडी हो तो आप ऋषभ पंत या क्विंटन डिकॉक को ड्रॉप करके अक्षर पटेल को ले सकते हैं। दोस्तों मैं आता हूं बॉलिंग पे, जहां पे मुझे कुलदीप यादव की रिसेंट फॉर्म अगर मैं देखूं तो चाहिए ही चाहिए, हर मैच में विकेट निकाल रहे हैं और बढ़िया कर रहे हैं। दोस्तों यहाँ ना एक रिस्क लेते हैं, ऋषभ पंत की जगह अक्षर करते हैं। I feel more comfortable with Axar Patel, तो अभी अक्षर पटेल कर लेते हैं। ये फाइनल डिसीजन मैं ले लूंगा और टेलीग्राम पे आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, लेकिन याद रहे टीम हमेशा आप अपने दिल की करेंगे। मैंने कुलदीप यादव को रख लिया है। यार नॉर्मली आप देखोगे इन्होंने दो विकेट निकाले राहुल और डिकॉक के, वैसे राहुल देते नहीं है स्पिनर्स को ज़्यादा विकेट, लेकिन दिल्ली के अक्षर और कुलदीप दोनों को दे रखी हैं, तो ये चीज़ देखते हुए मैंने कुलदीप को रखा है। लेकिन अगर आज आपको रिस्क लेना है ड्रॉप करने का तो वो अगर आप ले लेते हो तो बोल्ड कॉल साबित हो सकता है और बढ़िया भी। आवेश, रहमान, चमीरा, इन तीन में से आप किसी दो को सिलेक्ट कर पाओगे। अगर आप चाहो बिश्नोई तो भी आपको यहाँ देखना होगा कि ये विकेट निकाल सकते हैं। मोहसिन ने भी लास्ट मैच में तीन विकेट निकाले, ठाकुर साहब तो यूजेज ही गलत मिल रहा है। खलील की वापसी हो सकती है, नोटिया भी खेल नहीं रहे। मैं यहाँ सिंपल गया हूँ, ज़्यादा रिस्क नहीं लिया, मैंने मुस्तफिजुर रहमान और आवेश खान को सिलेक्ट किया है। दोस्तों मैं आपको फिर बता दूं, चमीरा को हमने लास्ट मैच में लिया था, उन्होंने दो विकेट निकाले थे, ठीक है। हमने यहाँ पे चमीरा को लास्ट मैच में लिया था, दो विकेट ही नहीं रन भी किए थे। तो ऐसा नहीं है कि मैं बिल्कुल ही इनको लेना नहीं चाह रहा, इट्स जस्ट मैं आवेश खान की बॉलिंग को प्रेफर करता हूँ, स्पेशली उनकी फॉर्मर टीम दिल्ली कैपिटल्स के आगे। अगर आप चाहो आवेश की जगह चमीरा को लेना, आप पास पूरी फ्रीडम है, आप कर सकते हो। टीम का प्रीव्यू आपको दिखा देता हूँ। ये मेरी टीम है जिसमें कप्तानी मैंने यहाँ लोकेश राहुल को दी है, वाइस कैप्टनसी दी है डेविड वार्नर को। मुझे डेविड वार्नर का बिश्नोई से डर जरूर है, लेकिन मैं बैक कर रहा हूँ डेविड वार्नर को उनको संभालने के लिए। अगर आपको लगता है कि मैंने कोई गलती करी है, अगर आपको लगता है डेविड वार्नर को वाइस कैप्टनसी नहीं देनी चाहिए, होल्डर बाबा को देनी चाहिए, लेकिन वो बहुत रिस्क हो जाएगा, लास्ट मैच में ओवर एक डाला था, तो वो भी आप कर सकते हो। जिसको देना चाहो, अगर आप डीकॉक को ले रहे हो तो बिल्कुल वीसी दे सकते हो। ये कुछ ऑप्शंस है आपके लिए। मैंने अभी अपनी कप्तानी फिर बता देता हूँ, राहुल को दी है और वाइस कैप्टनसी यहाँ पे डेविड वार्नर को। उम्मीद करता हूँ वीडियो से कुछ हेल्प मिली। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और टॉप के कमेंट में भी दोस्तों मिल जाएगा, ज़रूर ज्वाइन कर लें। यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए।